ओम सिरी गनेश राइनमा दोस्तो एश्क्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 सितंबर गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तों साति सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साति सात आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का समय आर्थिक दरश्टी कोंड से आपके लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साति सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ति होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं अज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच यंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यता विवाद में फस सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों क भी किसी प्रकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाएए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जि आवशकता पड़ सकती हैं जिया दोस्तों कई बातों को ले कर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिस से साररिक तथा मांसिक रूप से आज आप एस्वस्त का अनुबव कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकार अतमक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समेले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की वरद्दी हो सकती है लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत है तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत है तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रेतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानबूती आज हो सकती है तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, सदबाब, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छेत्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कारे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे या दोस्तो आरतिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जहां दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साती सात विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाय बनाएंगी जिन में उनको अवस्चे ही सफल तप्राप्त होगी नोकरी कनने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्थ में कुछ हद तक स सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां कुछ हद तक कम हो सकती हैं दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश शुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इसनान आदी से निर्वत्र होने के बाद केले के व्रक्ष पर जल अर्पित करके सुद्ध घी का एक दीपक जलाएं और भगवान श्री हरी विश्नुजी के मंत्र ओम नमो भगवते वाशुदेवाए नमहां मंत्र का आप 108 बार बहुती सच्चे मन से स्र श्री हरी विश्नुजी बहुत जल्द प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही हैं सभी परेशानियों कांत करेंगे और भगवान विश्नुजी के आशिरवाश से ऐसा करने से आपको अवश्य ही लाभ तो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश्री हरी विश्नुजी वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद